Hello everyone, I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे UPI के बारे में, क्योंकि UPI एंड इसके ट्रांजैक्शन महंगा होने की खबर आते ही लोग के मन में सवाल उठने लगे हैं। जहां भी UPI सुन रहे हैं तो यही सोच रहा है कि किन के लिए ये ट्रांजैक्शन महंगा होगा, किसे ये एक्स्ट्रा फीस देनी होगी। क्या 1 अप्रैल से अब पेटीएम, गूगल पे, फ़ोन पे जैसे ऐप से ट्रांजैक्शन महंगा हो जाएगा? क्या मैं 2000 से ज़्यादा UPI करूँगा तो इसमें मुझे एक्स्ट्रा चार्ज देने होंगे? अगर ऐसा है तो चलो मैं UPI बंद करके फिर से कैश पे आ जाता हूँ। ऐसा नहीं है, थोड़ा रुकिए दोस्तों, क्योंकि आज मैं लोगों के मन में उठ रहे सवालों के सभी जवाब और सारे कन्फ्यूजन का हल देने की कोशिश करूँगा। तो मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, बट मैं गारंटी दे सकता हूँ अगर आपने पूरा देख लिया तो फिर आपको किसी और news से पढ़कर या सुनकर समझने की कोशिश नहीं करनी पड़ेगी। आप खुद सबको समझने के काबिल और समझाने के काबिल हो जाएंगे। तो चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं UPI क्या है, इसके फ़ायदे क्या क्या हैं और ये कैसे काम करता है। UPI मतलब यूनिफाइड payment इंटरफेस। UPI का मतलब एक रियल टाइम payment सिस्टम है। इससे ग्राहक जैसे ही आम लोग एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में पैसा तुरंत ट्रांसफ़र कर सकते हैं। UPI से रात या दिन कभी भी मनी ट्रांसफ़र किया जा सकता है। UPI इस्तेमाल के लिए हम बस एक स्मार्टफोन हमारे पास चाहिए, उसके बाद पेटीएम, गूगल पे, भीम आदि कोई UPI ऐप होनी चाहिए। तो ग्राहक को अपने बैंक अकाउंट को UPI से लिंक करना होता है। एक बैंक अकाउंट को कई UPI से लिंक कर सकते हैं और कई बैंक अकाउंट को एक UPI के जरिए भी चलाया जा सकता है। इतना कुछ जानने के बाद अब हम जानते हैं UPI में 1 अप्रैल से क्या बदलाव होगा, जो अभी तक का सबसे हॉट टॉपिक चल रहा है। NPCI, National Payments Corporation of India ने अपने सर्कुलर में कहा है कि 1 अप्रैल 2023 से UPI के जरिए किए जाने वाले मर्चेंट ट्रांजैक्शन, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे मर्चेंट ट्रांजैक्शन मतलब आम कस्टमर, आप या मैं नहीं, मर्चेंट मतलब दुकानदार, तो मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर PPI fees लागू करने की सिफारिश की गई है। इसके तहत 2000 रुपये से ज़्यादा के मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर अब PPI charge लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए, आम लोगों के लिए नहीं है ये तो पता चल गया, आप और हम अगर आम लोग हैं तो नहीं है, थोड़ा खुश हो जाते हैं फिर ये सुनकर। और आगे देखते हैं तो जैसे कि मैंने कहा कि मर्चेंट और बैंक के बीच का मामला है ये, अब हमारे लिए नहीं है, आम लोगों के लिए नहीं है, कस्टमर्स के लिए नहीं है। यानी PPI charge merchant से वसूला जाएगा, आम कस्टमर से नहीं।
तो थोड़ा सा और जानकारी के लिए, और अगर आप मर्चेंट हैं तो आगे भी सुन लीजिए, थोड़ा ज़्यादा नॉलेज काम ही आएगा हमारे और अच्छी तरह से समझ पाएंगे और समझा पाएंगे लोगों को। तो जानते हैं PPI के बारे में, क्योंकि ये सारा खेल PPI का है। ये जो नया सर्कुलर लागू किया गया है ये भी PPI के लिए ही किया गया है एक्चुअली। तो जानते हैं PPI आखिर है क्या। PPI मतलब प्रीपेड payment इंस्ट्रूमेंट, एक तरीके का डिजिटल वैलेट है। जैसे मान लीजिए Paytm wallet, Amazon Pay, PhonePe wallet या अमेजन गिफ्ट कार्ड्स, जो डिजिटल गिफ्ट कार्ड्स होते हैं। तो जो यूजर को अपने पैसे स्टोर करने की सुविधा देता है। जैसे कि हम अपना पैसा अमाउंट सेव करते हैं अमेजन पे पे और उसको बाद में यूज करते हैं, सेम पेटीएम पे सेव करके इसको बाद में यूज किया जाता है। मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर इसे 1.1% की दर से लागू करने का प्रस्ताव है। मर्चेंट मतलब दुकानदार समझ लीजिए यहाँ, जैसे कि मैंने पहले भी कहा था। तो हमने दुकानदार की बात की तो समझते हैं कि दुकान वाले से ये चार्ज कैसे वसूला जाएगा। NPCI के मुताबिक अगर ग्राहक दुकान वाले को बैंक ट्रांसफ़र के जरिए UPI payment करेंगे तो कोई चार्ज नहीं लगेगा। वही अगर आप किसी वैलेट से पैसे ऐड करने के बाद QR code को स्कैन करके पैसा ट्रांसफ़र करेंगे तो इंटरचेंज चार्ज लगेगा, लेकिन ग्राहक को कोई चार्ज नहीं देने होंगे। बिल यहाँ दुकानदार पे फटेगा दोस्त। आगे सुनते हैं तो होता क्या है। तो आसान भाषा में अगर फिर से सब चीज़ को मैं समराइज करके आप लोगों को बताऊं तो अगर कस्टमर दुकानदार को UPI से payment करता है तो कोई चार्ज नहीं देना होगा दुकानदार को। या फिर अगर कस्टमर वैलेट से payment करता है दुकानदार को बट अमाउंट 2000 से कम है तो भी कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा, जो 1.1% चार्ज लगने की सर्कुलर आई है। बट अगर हम 2000 से ज़्यादा का payment वैलेट से करें तो दुकानदार अब गुस्सा होने वाला है यहाँ, क्योंकि उन्हें चार्ज देना होगा। तो या तो वो हमें कहेगा भैया बिना वैलेट यूज किए UPI bank to bank transfer कर दीजिए, या फिर आप दूसरा दुकान देख लीजिए। मजाक कर रहा था। आगे बढ़ते हैं। NPCI ने बयान जारी कर ये भी कहा है कि UPI के तहत 99% ट्रांजैक्शन हो रहा है। मतलब दोस्तों PPI ऐसे भी हार्डली 0.1% यूज हो रहा है। एंड पिछले हफ्ते ही केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने संसद में बताया है कि इस साल UPI के जरिए 125 करोड़ से अधिक का लेन देन हुआ है। तो वैलेट तो ऐसे भी ज़्यादा मार्केट में नहीं है। तो I hope इतना काफ़ी है इसे समझने के लिए। इसके बाद अगर और कुछ समझना कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर।